नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में आप सभी लोग के साथ शेयर करने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी मुंबई एयरपोर्ट से सामने आ रही है। मुंबई एयरपोर्ट ने एक बड़ी जानकारी शेयर की है कि मुंबई एयरपोर्ट को 10 मई को सुबह के 11 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक बंद रखा जाएगा। आपको बता दें कि मुंबई एयरपोर्ट पर रनवे के मेंटेनेंस का काम चलने वाला है, जिसके कारण मुंबई एयरपोर्ट ने यह फैसला लिया है कि वो 10 मई को टोटल 6 घंटे के लिए अपने रनवे को बंद रखा जाएगा, यानी कि इस बीच में मुंबई एयरपोर्ट पर कोई भी फ़्लाइट ऑपरेट नहीं हो पाएगी। फ्रेंड्स, अगली खबर की जानकारी स्पाइस जेट से सामने आई है। स्पाइस जेट जो कि अपनी एक फ़्लाइट को मुंबई से दुर्गापुर के लिए ऑपरेट करा था। आपको बता दें कि स्पाइस जेट जब अपनी इस फ़्लाइट को दुर्गापुर एयरपोर्ट पर लैंड करने वाला था, उसके ठीक पहले स्पाइस जेट की ये फ़्लाइट तूफान में फंस गई, जिस कारण से कई सारे Passengers इस समय अस्पताल में भर्ती हैं। इसकी जानकारी हमने आपको बीते कल भी दी थी। अभी की जो बड़ी खबर सामने आई है उसके अनुसार इस फ़्लाइट में कई सारे Passengers को काफ़ी ज़्यादा चोटें लगी हैं और दो Passengers जो हैं अभी भी आईसीयू में भर्ती हैं। आपको बता दें कि इसको लेकर डीजीसीए ने जांच के आदेश दे दिए हैं कि आखिरकार इतनी बड़ी घटना कैसे हो गई और ये सभी Passengers को चोटें कैसे लग गई हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर की जानकारी दिल्ली एयरपोर्ट से जान लेते हैं। दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ से एक बड़ी जानकारी शेयर करके ये बताई जा रही है कि दिल्ली एयरपोर्ट इस समय दुनिया के सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट में दूसरे नंबर पर आ चुका है। आपको बताते चले कि इससे पहले दुनिया के सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट में दूसरे नंबर पर दुबई एयरपोर्ट का नाम शामिल था, लेकिन अब दुबई एयरपोर्ट को रिप्लेस करके दिल्ली एयरपोर्ट यहाँ पर दुनिया का सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट बन चुका है। भारत सरकार ने जब से रेगुलर फ़्लाइटों की शुरुआत करी है उसके बाद से ही भारत में इंटरनेशनल फ़्लाइटें काफ़ी बड़ी संख्या में ऑपरेट हो रही है। इसके साथ साथ भारत में डोमेस्टिक फ़्लाइटों से ट्रैवल करने वाले लोगों की संख्या भी रोज़ाना बेसिस पर चार लाख के आसपास रिकॉर्ड की जा रही है। यही एक बड़ा कारण है जिस कारण से दिल्ली एयरपोर्ट जो है इस समय दुनिया के सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट की लिस्ट में टॉप पर आ चुका है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि दुनिया का सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट यूएस का एटलांटा एयरपोर्ट है, जहां पर सबसे ज़्यादा Passengers Travel कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर की जानकारी ऐसे सभी लोगों को लेकर सामने आ रही है जो लोग भी यूएई से भारत में ट्रैवल करके आने वाले हैं। एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से इसके ऊपर जानकारी शेयर करके बताई जा रही है कि यदि आप इस समय यूएई से भारत में ट्रैवल करके आ रहे हैं और आपने वैक्सीन की दोनों डोज कंप्लीट कर ली है तो, तो ये सर्टिफिकेट आपको एयर सुविधा पोर्टल पर अपलोड करना ज़रूरी है। इसके साथ साथ सभी Passengers को जो लोग भी भारत में ट्रैवल करके आने वाले हैं उनके पास कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट होना ज़रूरी है, जो कि तीन दिन से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए और ये रिपोर्ट भी आपको न्यू दिल्ली एयरपोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड करना पड़ेगा।
इसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि Passengers जिनकी उम्र पाँच साल से कम है उनको ये नियम एप्लीकेबल नहीं है, यानी कि वो बिना वैक्सीन के, बिना कोरोना वायरस नेगेटिव रिपोर्ट के आसानी से भारत में ट्रैवल करके आ सकते हैं। फ्रेंड्स, एक और ख़बर की जानकारी चाइना के बीजिंग शहर से सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि चाइना में अभी भी लॉकडाउन चल रहा है और वहाँ के बीजिंग शहर में अभी तक पूरी तरीके से लॉकडाउन लगा हुआ है। यहाँ पर जो खबर सामने आई है उसके अनुसार रेस्टोरेंट, बार, इन सभी जगहों को अभी भी बंद रखा गया है। कुछ रेस्टोरेंट अभी भी चालू हैं जहाँ पर लोग अपने ऑर्डर को लेकर अपने घर जा सकते हैं, लेकिन डाइन इन की सर्विसेज पूरी तरीके से बंद है, यानी कि रेस्टोरेंट में बैठकर आप खाना नहीं खा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगली खबर ऐसे सभी लोगों को लेकर सामने आ रही है जो लोग भी कुवैत से भारत में आने वाले हैं। यदि आप कुवैत से भारत में ट्रैवल कर रहे हैं तो अब आपके लिए काफ़ी अच्छी खबर है। यदि आप फुली वैक्सीनेटेड हैं कुवैत में तो अब आप बिना कोरोना वायरस नेगेटिव रिपोर्ट के भी भारत में आ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कुवैत को भारत सरकार ने लिस्ट में शामिल कर लिया है, जिसके अनुसार कुवैत से भारत में आने वाले लोग अब केवल अपना वैक्सीन प्रूफ दिखाकर भारत में आ सकते हैं। यदि वो फुली वैक्सीनेटेड हैं तो वो बिना कोरोना वायरस नेगेटिव रिपोर्ट के भी भारत में ट्रैवल कर सकते हैं। अगली खबर की जानकारी फ्लाईबिग एयरलाइंस कंपनी से सामने आई है। रीजनल कनेक्टिविटी में फ्लाईबिग एयरलाइंस कंपनी ने गुवाहाटी से पटना के लिए अपनी नई फ़्लाइटों की शुरुआत करने का फैसला ले लिया है। आपको बता दें कि यदि आप फ्लाईबिग एयरलाइंस कंपनी से ट्रैवल करना चाहते हैं तो अब आप सीधे पटना से गुवाहाटी भी ट्रैवल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये थी आज की एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। ऐसी और खबरों को रेगुलर बेसिस पर जाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।